दोस्तों, कुछ टाइम पहले हमने इस चैनल पे आपको डायोड चेक करने की वीडियो भी दी थी कि किस तरीके से हम डायोड को चेक कर सकते हैं, इसके बारे में हमने डीपली आपको बताया था। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो हमारे सिंपल डायोड होते हैं और जो हमारे zenar diode होते हैं वो किस तरीके से वर्क होते हैं, वर्क करते हैं और ये दिखते कैसे हैं, इसके बारे में भी आपको डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप इसको चेक करने की वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां जाके उस वीडियो को देखें तो आपको अच्छी तरीके से ये समझ में आ जाएगा कि इसको चेक कैसे किया जाता है डायोड को। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो बेसिक डायोड है वो ये देखिए, ये Z N four hundred seven है। तो ये देखिए, ये कुछ इस इस प्रकार का दिखता है, इस तरह का दिखेगा ये। ये देखिए, ये पूरा ही ब्लैक कलर का है और एक इसमें एक वाइट पट्टी है और एक साइड पूरी ब्लैक पट्टी है। तो ये इस तरीके का दिखता है। वहीं जो हमारा zenar diode होता है वो कुछ अलग किस्म का दिखता है। ये देखिए, इसमें जो कलर है वो आपको रेड कलर दिखेगा और ब्लैक कलर दिखेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम डायोड की वर्किंग जान लेते हैं कि डायोड काम क्या करता है। आपको पता ही होगा डायोड हमारा क्या काम करता है। जो हमारा डायोड है वो बेसिक काम करता है, करंट को एक डायरेक्शन में लगातार फ्लो करवाने का काम करता है। जो हमारा ये वाला डायोड होता है Z N four hundred seven. So दोस्तों, और जो हमारा डायोड का एक काम ये भी होता है कि ये एसी को डीसी में चेंज करे। चलिए दोस्तों, मैं इसको आपको डायग्राम की मदद से समझा देता हूँ। तो दोस्तों क्या होगा, सबसे पहले हमने बैटरी से हमने ये पूरे सर्किट को जोड़ लिया और यहाँ पर लगा लिया हमने एक डायोड। डायोड का ये वाला सिरा हमें होता है एनोड होता है और ये वाला सिरा होता है कैथोड। तो दोस्तों, जब हम हमारी जो सप्लाई है वो एनोड पे पॉजिटिव देंगे हम इसके, और जो कैथोड पे है वो नेगेटिव मिलेगी, तो उस कंडीशन में ये बल्ब हमारा ग्लो करेगा, ये बल्ब यहाँ ग्लो कर जाएगा। उसी प्रकार से दोस्तों, जब हम दूसरी कंडीशन आती है कि हम जब डायोड को उल्टा लगा देते हैं, यानी कि जो हमारा कैथोड वाला सिरा है उसको पॉजिटिव के साथ जोड़ देते हैं और जो हमारा एनोड वाला सिरा है वो नेगेटिव के साथ जुड़ जाता है। तो क्या होता है दोस्तों, इस कंडीशन में जो हमारा बल्ब है वो ग्लो नहीं कर पाता है, क्योंकि जो हमारा डायोड है ये करंट को पास नहीं कर पाता है। तो इसी कंडीशन को फॉरवर्ड और रिवर्स कंडीशन भी कहा जाता है डायोड की। तो ये वाली कंडीशन जो हो जाएगी हमारी फॉरवर्ड कंडीशन कहलाएगी और ये वाली जो है वो रिवर्स कंडीशन कहलाएगी। ठीक है दोस्तों, तो इसी प्रकार से हम zenar diode का भी एक सिंबल बना के आपको समझाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को आगे को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारे सिंपल डायोड होते हैं उनका और जो हमारा zenar diode होता है उसका सिंबल क्या होता है। तो हमारा जो सिंपल डायोड होता है उसका सिंबल कुछ इस तरीके से रहता है। ये देखिए, एक सिंपल लाइन रहेगी यहाँ पे को, ये देखिए। और जो हमारा zenar diode होगा उसमें बस बेसिक सा फ़र्क होता है। ये देखिए, जो इसका ये वाला टर्मिनल है ये कुछ जेड शेप का बन जाता है, इसलिए इसको zenar diode बोला जाता है। बस इतना सा डिफरेंस है इसके सिंबल में। तो दोस्तों आप देख रहे हैं जैसे कि ये हमारे पास zenar diode है कुछ। तो चलिए मैं इसको सर्किट के माध्यम से आपको समझाता हूँ कि इसकी वर्किंग क्या होती है और ये क्या काम करता है। बता दूँ, जो हमारा सिंपल डायोड है ये हमेशा सीरीज में लगता है। जो हमारा ये वाला डायोड है ये हमेशा सीरीज में लगाया जाता है, जबकि जो हमारा zenar diode होता है वो हमेशा पैरेलल में लगाया जाता है। तो दोस्तों आइए मैं आपको सर्किट के माध्यम से इसको बताता हूँ कि किस तरीके से इसे लगाया जाता है और ये वर्क क्या करता है। तो दोस्तों मैंने इसका डायग्राम पहले से ही बना रखा है। तो दोस्तों हम मान लेते हैं कि हम यहाँ से आपका सप्लाई दे रहे हैं इसको, ये जो हमारा सर्किट है पूरा इसको सप्लाई दे रहे हैं। तो हम यहाँ से करीबन इसको 10 वोल्ट दे रहे हैं, ठीक। और जो हमारा आउटपुट में हमें 5 वोल्ट मिल रही है, लगातार नॉन स्टॉप मिल रही है। तो और हमारा जो ये हमारा जो zenar diode है वो उसकी वैल्यू है 5.1, ये 5.1 का वोल्ट है, 5.1 वोल्ट का zenar diode है। तो इस कंडीशन में क्या करता है zenar diode, तो जो हमारा करंट है 5 वोल्ट ये तो लगातार जाएगा, ये करंट लगातार जाते रहेगा। जैसे ही कुछ एक्स्ट्रा करंट आएगा, जैसे कि फाइव, फाइव वोल्ट है तो 6 वोल्ट आ गया हमारा अगर करंट, तो वोल्टेज अगर हमारी 6 वोल्ट होगी तो ये क्या करेगा, zenar diode हमारा एक्टिवेट हो जाएगा और ये सीधे यहाँ से इसको माइनस वाली प्रोब से वापस सर्किट में भेज देगा, तो जिससे हमारा सर्किट भी सेफ रहेगा। तो दोस्तों जो हमारा zenar diode होता है वो भी सिंपल उसी नॉर्मल डायोड की तरह वर्क करता है कि एक डायरेक्शन में करंट को फ्लो कराता है, लेकिन एक एक्स्ट्रा चीज़ भी करता है कि ये इसको रिवर्स में भी, रिवर्स में भी फ्लो करा सकता है।
जो हमारा zenar diode होता है। तो ये करंट को रिवर्स में भी फ्लो करा सकता है, तो ये इसमें काबिलियत होती है, इसलिए इसका यूज किया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो थैंक यू दोस्तों।